Hlo Dosto, welcome to apna sapna jrf। आज के इस वीडियो में हम करने वाले हैं PYQs practice for CSIR NET life science। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं और देखते हैं आज कौन से क्वेश्चंस को हम प्रैक्टिस करने वाले हैं। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है रेप्लिकेशन, जो कि यूनिट नंबर थर्ड यानी मॉलिक्यूलर बायोलॉजी का एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है रेप्लिकेशन। तो रेप्लिकेशन से जितने भी क्वेश्चन आए हैं नेट के अंदर, आज की इस वीडियो में हम प्रैक्टिस करने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं अपना सबसे पहला क्वेश्चन कौन सा है। तो ये जो क्वेश्चन है ये जून 22 शिफ्ट 1 का क्वेश्चन है और यहाँ आपको दिया है which one of the following statement made about the bacterial replisome is incorrect. यानी कि बैक्टीरिया के अंदर जो रेप्लिसोम बनता है उसके बारे में इन चारों में से कौन सा स्टेटमेंट गलत है ये आपको बताना है। तो देखिए फर्स्ट में लिखा है the rate of forward movement of DNA B helicase along the template DNA increase 10 fold when DNA B and DNA pol third interact, thus ensuring that the helicase does not move ahead rapidly without the polymerase. देखो क्वेश्चन में ये लिखा है कि जो डीएनए का हेलिकेज होता है यानी कि जो डीएनए को ओपन अप करता है, अगर ये हेलिकेज और डीएनए पॉलीमरेज थर्ड जो कि नया डीएनए बनाता है, अगर वो साथ में इंटरेक्ट कर लेते हैं और साथ में इंटरेक्ट करके वो चलते हैं तो वहां पर जो रेप्लिकेशन का रेट है यानी जो स्पीड है वो टेन फोल्ड इंक्रीज हो जाती है। और इसीलिए ये इंश्योर किया जाता है कि हेलिकेज पॉलीमरेज थर्ड के साथ में ही काम करता रहे, यानी थोड़ा आगे पीछे ही रहे, ज़्यादा आगे ना चला जाए। तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। ऐसा ही होता है क्योंकि जो डीएनए बी होता है अगर वो डीएनए पॉलीमरेज थर्ड के साथ में इंटरेक्ट करके चलता है तो वहां पर देखने को मिलता है कि रेप्लिकेशन का जो स्पीड है वो टेन फोल्ड इंक्रीज हो जाता है। अब सेल को अगर ये लगता है कि मेरा जो काम है वो टेन फोल्ड जल्दी हो सकता है हेलिकेज का और पॉलीमरेज थर्ड के साथ चलने से, तो वो हमेशा ये इंश्योर करता है कि जो हेलिकेज है वो आगे ना चला जाए पॉलीमरेज थर्ड से। ठीक है, तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, ऐसा ही होता है। सेकंड स्टेटमेंट दिया है the transient interaction of the primase with the helicase allow activation of the primase activity by thousand fold promoting the RNA primer synthesis. यानी रेप्लिकेशन में एक और एंजाइम होता है जिसका नाम है प्राइमेज, जो कि प्राइमर की सिंथेसिस करता है और उस प्राइमर से ही रेप्लिकेशन स्टार्ट होता है। तो ये देखा गया है कि यदि प्राइमेज इंटरेक्ट कर लेता है हेलिकेज के साथ में तो वहां पर उस इंटरेक्शन के कारण, देखो ये जो वर्ड लिखा है ट्रांजिएंट इंटरेक्शन, इसका मतलब होता है दो प्रोटीन का आपस में इंटरेक्ट करना, और दो प्रोटीन यहाँ कौन से हैं, प्राइमेज है और हेलिकेज है। तो जैसे ही ये प्राइमेज और हेलिकेज इंटरेक्शन कर लेते हैं तो ये देखा गया है कि जो प्राइमर, प्राइमेज होता है उसकी एक्टिविटी जो है प्राइमर को फॉर्म करने की वो थाउजेंड फोल्ड इंक्रीज हो जाती है। तो ये स्टेटमेंट भी बिल्कुल सही है। ऐसा ही होता है कि अगर हेलिकेज और प्राइमेज कंबाइन कर लेते हैं तो प्राइमेज की जो एक्टिविटी है वो 1000 फोल्ड इंक्रीज हो जाती है और वो काफ़ी स्पीडली प्राइमर को फॉर्म करता है। तो जैसे आप यहाँ इस डायग्राम में देख भी सकते हैं, ये जो ब्लू में दिया गया है ये एमसीएम हेलिकेज है और यहाँ पर ये प्राइमेज है जो कि प्राइमर की सिंथेसिस कर रहा है। तो ये अगर इंटरेक्ट करके चलते हैं एक साथ में तो वहां पर जो प्राइमेज है उसकी एक्टिविटी इंक्रीज हो जाती है। तो ये स्टेटमेंट भी बिल्कुल सही है।
सी में लिखा है the length of the Okazaki fragment is typically restricted to thousand to two thousand nucleotide, यानी कि आपने पढ़ा ही होगा रेप्लिकेशन में एक स्ट्रैंड में बनता है, एक होता है लीडिंग स्ट्रैंड जो कि कंटिन्यूअस बनता है, एक होता है लैगिंग स्ट्रैंड जो कि डिसकंटिन्यूअस फॉर्म में बनता है। तो ये जो फ्रेगमेंट बनते हैं उनको हम बोलते हैं ओकाजाकी फ्रेगमेंट। और इन ओकाजाकी फ्रेगमेंट की लेंथ की अगर बात करें तो ये वन थाउजेंड से लेकर टू थाउजेंड न्यूक्लियोटाइड के बीच तक होती है। मतलब जितने जैसे ही ये लेंथ कंप्लीट हो जाती है उसके बाद फिर नया फ्रेगमेंट बनना स्टार्ट हो जाता है। तो ये स्टेटमेंट भी बिल्कुल सही दिया हुआ है, थर्ड भी सही है। फोर्थ में लिखा है the E coli और I C carry repeat of two sequence motifs, repeat of nine mer that collectively form the site at which the origin first become single stranded and repeat of thirteen mer to which the DNA A initiator protein bind। तो देखो यहाँ पर ये जो दिया गया है स्टेटमेंट, पहले मैं आपको समझा देती हूँ। जो ओराई सी होती है, यानी कि ऐसा पॉइंट डीएनए का जहां से रेप्लिकेशन स्टार्ट होता है उसको हम ओराई सी बोलते हैं। तो वहां ओराई सी में कुछ रिपीट्स प्रेजेंट होते हैं। एक होता है थर्टीन बेस पेयर का रिपीट, यानी वहां पर थर्टीन बेस पेयर का रिपीट चलता है, उसे बोलते हैं थर्टीन मर। और एक होता है नाइन बेस पेयर का रिपीट जिसको बोलते हैं नाइन मर। तो वहां पर होता क्या है कि एक नाइन मर है, एक थर्टीन मर है। जैसे ही ओराई सी जो होता है वो जो डीएनए है वो रैप करता है डीएनए ए कॉम्प्लेक्स, यानी कि एक कॉम्प्लेक्स आता है प्रोटीन का जिसको बोलते हैं डीएनए ए कॉम्प्लेक्स। तो इस डीएनए ए कॉम्प्लेक्स के साथ में पहले बाइंड करता है नाइन मर, ठीक है, यानी डीएनए ए के अराउंड कौन रैप करता है, नाइन मर रैप करता है। और जैसे ही रैप कर लेता है उसके बाद ये जो थर्टीन मर है उसकी ओपनिंग होती है, यानी वो सिंगल स्टैंडर्ड होने मतलब होना स्टार्ट कर देता है और फिर वहां पर जाके आगे रेप्लिकेशन स्टार्ट होती है, ठीक है। तो यहाँ हमने क्या देखा है, हमने देखा है कि थर्टीन बेस पेयर के रिपीट में तो क्या होता है वो ओपन अप होना स्टार्ट करता है और जो नाइन मर वाला पार्ट है ये डीएनए ए के चारों तरफ रैप करता है। लेकिन हमारे स्टेटमेंट में चीजें अपोजिट दी गई हैं। हमें बोला गया है यहाँ पर कि जो नाइन मर होता है ये तो ओपन होता है, मतलब collectively form the site at which the origin first become single stranded, यानी कि नाइन मर तो ओपन अप होता है और जो थर्टीन मर होता है वो डीएनए ए के अराउंड बाइंड करता है। तो इसलिए ये स्टेटमेंट गलत है, अपोजिट काम दिया हुआ है नाइन का और थर्टीन मर का, तो ये गलत हो जाएगा। हमसे पूछा भी क्या है, गलत स्टेटमेंट, तो the D option will be the right answer for this question. तो नेक्स्ट क्वेश्चन जो है ये जून ट्वेंटी ट्वेंटी टू शिफ्ट टू का क्वेश्चन है। Which one of the following statement about DNA replication is incorrect? यहाँ आपको चार स्टेटमेंट देके दे के रखी हैं और पूछा है कि कौन सा स्टेटमेंट डीएनए रेप्लिकेशन को लेकर गलत है। तो फर्स्ट में लिखा है once DNA replication commences it always continue uninterrupted until the entire process is complete. यानी कि इसमें बोला है कि जैसे ही एक बार डीएनए रेप्लिकेशन स्टार्ट हो जाता है उसके बाद जब तक पूरे डीएनए का रेप्लिकेशन ना हो जाए, रेप्लिकेशन की जो प्रोसेस है वो बंद नहीं होती है, लगातार चलती रहती है।
तो देखो ऐसा होता है, लेकिन अगर हमारे डीएनए में कोई म्यूटेशन हो गया है तो वहाँ पर डीएनए रेप्लिकेशन को रोका जाता है, उस म्यूटेशन को ठीक किया जाता है और उसके बाद फिर रेप्लिकेशन को स्टार्ट किया जाता है। तो ये स्टेटमेंट सही हो सकता है उस केस में यदि वहाँ पर कोई म्यूटेशन नहीं है तो लगातार रेप्लिकेशन चलता रहेगा, लेकिन ऐसा भी तो हो सकता है कि म्यूटेशन हो जाए तो उसको रोकना पड़ेगा। तो हमारे स्टेटमेंट में दिया है कि once DNA replication commences it always continue uninterrupted until the entire process is complete, इसलिए ये स्टेटमेंट हो जाएगा गलत। हमेशा ऐसा नहीं होता है, ठीक है, होता है लेकिन हमेशा ऐसा नहीं होता है, इस वजह से ये स्टेटमेंट गलत हो जाएगी। हमसे पूछा भी है कि गलत क्या है, तो हमारा फर्स्ट ऑप्शन ही हो जाएगा सही आंसर। सेकंड में लिखा है eukaryotic genome replicate from multiple origin of replication, यानी कि यूकैरियोट में जो जीनोम होता है उसके रेप्लिकेशन के लिए बहुत सारी साइट होती है जहां से एक साथ ही रेप्लिकेशन स्टार्ट होता है। ये बात भी बिल्कुल सही है क्योंकि यूकैरियोटिक का जो जीनोम है काफ़ी लेंदी होता है, तो वहां पर बहुत सारी ओराई साइट्स होती हैं जहां से रेप्लिकेशन को स्टार्ट किया जाता है ताकि जल्दी से रेप्लिकेशन हो सके। लेकिन यहीं पर अगर हम बात करें प्रोकैरियोटिक की तो वहां पर केवल एक ही ओरिजिन होता है, वहीं से रेप्लिकेशन स्टार्ट होती है। लेकिन यूकैरियोट में ऐसा नहीं होता है, मल्टीपल साइट होती है रेप्लिकेशन के लिए, तो ये स्टेटमेंट सही है। थर्ड में लिखा है a consensus sequence for the origin of DNA replication has been identified in the Saccharomyces cerevisiae. जो यीस्ट होता है, यीस्ट का साइंटिफिक नेम है ये, तो यीस्ट के अंदर एक कंसेंसस सीक्वेंस देखा गया है। कंसेंसस सीक्वेंस का मतलब है जो कि परमानेंट होता है, जिसमें कोई वेरिएशन नहीं है, वो जो सीक्वेंस है हमेशा सेम रहेगा, ठीक है, उसको बोलते हैं कंसेंसस सीक्वेंस। तो वहां पर डीएनए रेप्लिकेशन के ओरिजिन के लिए, मतलब जहां से डीएनए रेप्लिकेशन स्टार्ट होगा वहां पर कुछ कंसेंसस सीक्वेंस देखे गए हैं इन यीस्ट। तो ये बात भी बिल्कुल सही है। देखो होता क्या है, ऑटोनोमसली रेप्लिकेटिंग सीक्वेंस जिसको हम एआरएस बोलते हैं वो फंक्शन करता है as a replication origin in the Saccharomyces cerevisiae, यानी कि यीस्ट के अंदर, यीस्ट के अंदर जो ओराइसी होती है, मतलब ऐसा पार्ट जहां से रेप्लिकेशन स्टार्ट होगा उसको बोला गया है एआरएस। और इस एआरएस, मानो कि ये है एआरएस कंप्लीट, ये क्या है एआरएस है, तो इस एआरएस में एक सीक्वेंस ऐसा होता है जिसको बोला जाता है एसीएस, और ये सीक्वेंस ऐसा है जो कि कंसेंसस है, जिसमें कोई चेंज नहीं होता है और बेसिकली यहाँ से ही रेप्लिकेशन स्टार्ट होती है, ठीक है। तो इसमें लिखा भी है कि A R S contain an essential 11 base pair A C S element. A C S का मतलब है ए आर एस कंसेंसस सीक्वेंस, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही दी गई है कि यीस्ट के अंदर एक ऐसा सीक्वेंस मिला है जो एक्ट करता है as a origin for the DNA replication, तो ये स्टेटमेंट भी सही है। फोर्थ में लिखा है both fully methylated as well as non methylated oriC can initiate the DNA replication while hemimethylated oriC does not, तो ये स्टेटमेंट भी सही है।
यानी कि अगर हमारे पास जो ओराई सी है, यानी जहां से रेप्लिकेशन स्टार्ट होता है, अगर वो फुल्ली मिथाइलेटेड है, इसका मतलब होता है कि दोनों स्ट्रैंड पर, डीएनए के जो दोनों स्ट्रैंड है वहां पर मिथाइलेशन हो रखा है, मिथाइल ग्रुप लगा हुआ है, उसे बोलते हैं फुल्ली मिथाइलेटेड। अगर दोनों पर नहीं लगा है उसे बोलते हैं नॉन मिथाइलेटेड, और एक पर लगा है एक पर नहीं लगा है उसको बोलते हैं हेमी मिथाइलेटेड। तो ऐसा ओराई सी जो कि फुल्ली मिथाइलेटेड है, यानी जिस पर दोनों स्टैंड पर लगा है वो भी रेप्लिकेशन को स्टार्ट कर सकता है, और जिस पर कोई भी स्टैंड पर नहीं लगा है वो भी रेप्लिकेशन स्टार्ट कर सकता है। लेकिन एक ऐसा स्ट्रैंड जो कि हेमी मिथाइलेटेड है वो रेप्लिकेशन को स्टार्ट नहीं करता है, क्योंकि होता ये है कि एक ऐसा कॉम्बिनेशन जिसमें कि एक स्ट्रैंड पर लगा है, अ, सी एच थ्री और एक पर नहीं लगा है, इसका मतलब है कि वो अभी इमेच्योर है, वो रेप्लिकेशन नहीं कर सकता है, तो वहाँ रेप्लिकेशन स्टार्ट नहीं होती है। तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही दिया गया है कि जो हेमी मिथाइलेटेड है वो रेप्लिकेशन स्टार्ट नहीं कर सकता, जबकि फुल्ली मिथाइलेटेड और नॉन मिथाइलेटेड दोनों कर सकते हैं। तो फोर्थ स्टेटमेंट भी बिल्कुल सही है, केवल बस फर्स्ट गलत है और फर्स्ट मतलब गलत ही हमसे पूछा है, तो first option will be the right answer. चलिए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। A long DNA strand depict below is serving as a template for lagging strand DNA synthesis. The short line represent the newly synthesized Okazaki fragment. यानी यहाँ आपको दिया हुआ है कि ये ओकाजाकी फ्रेगमेंट है, ये भी, ये भी, और मतलब यहाँ तो नहीं दिया है। आपसे पूछा है कि at which position among A B C and D would DNA primase act next, यानी कि कहाँ पर अब प्राइमेज एक्ट करेगा और प्राइमर बनाएगा और एक नया ओकाजाकी फ्रेगमेंट बनेगा, ए पर या फिर बी पर या फिर सी पर या फिर डी पर। ठीक है, तो देखो हम सभी जानते हैं कि जो रेप्लिकेशन होती है वो 5 प्राइम टू 3 प्राइम होती है। हम सभी जानते हैं रेप्लिकेशन कैसे मूव करता है, 5 प्राइम टू 3 प्राइम। तो आपके पास अगर कोई ऐसा स्ट्रैंड है, हम्म, ऊपर इधर 5 है और यहाँ 3 है, तो जो नीचे वाला स्ट्रैंड होगा वो कैसा बनेगा, वो बनेगा 3 2 5। और अगर इसको न्यूली सिंथेसाइज करना है तो कैसे सिंथेसिस होगी, सिंथेसिस होगी कुछ इस तरीके से, यानी 3 है तो यहाँ 5 आएगा और चीजें ऐसे फॉर्म होंगी लाइक दिस, इस तरीके से फॉर्म होंगी यहाँ पर। ठीक है, तो अगर हम इस डायग्राम को कंपेयर करें तो देखो ये वाला फ्रेगमेंट भी बन गया है, ये वाला फ्रेगमेंट भी बन गया है, ये वाला फ्रेगमेंट भी बन गया है। तो अब की बार जो प्राइमर है वो यहाँ एक्ट करेगा, मतलब यहाँ बनेगा प्राइमर और फिर चीजें ऐसे मूव करेंगी। तो मतलब जो नया प्राइमर है वो डी साइड पर बनना चाहिए, यानी यहाँ बनना चाहिए और फिर ये आगे ऐसे मूव करेगा, तब जाकर ये सिंथेसिस होगी, ना कि वो सी पर बने और फिर वो ऐसे मूव करे। क्योंकि अगर वो सी पर बनेगा और ऐसे मूव करेगा फिर डायरेक्शन जो है रेप्लिकेशन की वो चेंज हो जाएगी, वो 3 प्राइम टू 5 प्राइम हो जाएगी। लेकिन हमने हमेशा पढ़ा है कि replication 5 prime to 3 prime move करता है, इसलिए जो नया प्राइमर है वो कहाँ पर फॉर्म होगा, वो फॉर्म होगा एट द डी साइट। तो at which position among A B C D would DNA primase act next, that will be the D option. ठीक है, सो डी हो जाएगा हमारा सही आंसर। चलिए बात करते हैं अगले क्वेश्चन के लिए। The following statement refer to the E coli replicative DNA polymerase. मतलब यहाँ पर आपसे पूछा है डीएनए पॉलीमरेज को लेकर, जो एंजाइम होता है ई कोलाई के अंदर यानी प्रोकैरियोटिक के अंदर, उसके बारे में पूछा है। तो यहाँ आपको दिए हैं 4 स्टेटमेंट।
ठीक है, पहले मैं आपको उसके बारे में बता देती हूँ। तो प्रोकैरियोट के अंदर जो डीएनए पॉलीमरेज होता है वो कुछ ऐसे देखा गया है कि डीएनए पॉलीमरेज वन, टू, थ्री और फोर, फाइव, इनके फंक्शन सबके अलग-अलग होते हैं। जो डीएनए पॉलीमरेज वन होता है उसके पास तीन एक्टिविटी होती है। काफ़ी इंपॉर्टेंट टेबल है ये, अगर आपको नहीं पता है इसके बारे में तो आप इसको नोट डाउन भी कर सकते हैं, समझा मैं देती हूँ। जो डीएनए पॉलीमरेज वन होता है उसके पास थ्री एक्टिविटीज होती हैं। सबसे पहले five prime to three prime polymerization, यानी अगर चीजें ऐड करनी है, कोई नया डीएनए बनाना है तो वो five prime to three prime move करेगा, इसके पास ये एक्टिविटी भी होती है। सेकंड क्या है, five prime to three prime exonuclease की एक्टिविटी भी होती है, जिसमें ये क्या करेगा, ये प्राइमर को रिमूव करेगा, यानी जो प्राइमर बनते हैं ओकाजाकी फ्रेगमेंट के पहले और जो लैगिंग स्ट्रैंड होता है वहां पर उनको रिमूव करने का काम भी करता है, उसे बोलते हैं five prime to three prime exonuclease activity. इसके बाद ये जो three prime to five prime activity होती है ये प्रूफ रीडिंग के लिए होती है, यानी कि ये चेक करना कि पीछे जो एडिशन हुआ है न्यूक्लियोटाइड का क्या वो सारे सही हैं या कोई म्यूटेशन तो नहीं है, कोई गलत तो इनकॉर्पोरेट नहीं हो गया है, उसको बोलते हैं प्रूफ रीडिंग। और ये प्रूफ रीडिंग करता है with the help of three prime to five prime exonuclease activity. तो क्वेश्चन में केवल आपको इतना भी देके रखते हैं कि five prime to three prime exonuclease, three prime to five prime exonuclease, ये बातें आपको याद रखनी पड़ेंगी। अगर थ्री प्राइम टू फाइव प्राइम है तो proof reading, five prime three five prime to three prime exonuclease है तो प्राइमर रिमूवल, और five prime to three prime polymerization है तो मतलब कि वो नई चीजें ऐड करेगा। यहीं पर अगर बात करते हैं डीएनए पॉलीमरेज सेकंड की, तो इसके पास दो काम होते हैं, five prime to three prime polymerization और three prime to five prime exonuclease activity, यानी प्रूफ रीडिंग की। तो ये जो सेकंड वाली एक्टिविटी है ये यहाँ इसके पास नहीं होती है। ऐसे ही थर्ड में होता है डीएनए पॉलीमरेज थर्ड जो है, इसके पास भी five prime to three prime polymerization होता है और three prime to five prime exonuclease activity होती है, यानी प्रूफ रीडिंग करने की, लेकिन इसके पास भी ये five prime to three prime exonuclease activity नहीं होती है। ऐसे अगर बात करें डीएनए पॉलीमरेज फोर्थ की और फिफ्थ की, तो उसके पास केवल एक ही एक्टिविटी है जो कि है five prime to three prime polymerization. ना ही तो वो प्रूफ रीडिंग कर सकता है, ना ही वो प्राइमर को रिमूव कर सकता है। तो ये टेबल आपको लर्न करनी है और इसी के बिहाफ पर ये क्वेश्चन आया हुआ है। अच्छा, एक बात मैं आपको और बता देती हूँ, इन सभी एंजाइम्स में जो प्रोसेसिविटी है वो सबसे ज़्यादा होती है डीएनए पॉलीमरेज थर्ड की। प्रोसेसिविटी का मतलब है कि बहुत ही स्पीडली चीज़ों को ऐड करना और एक नया डीएनए फॉर्म करना, उसको बोलते हैं उसकी प्रोसेसिविटी, यानी वो कितने टाइम में कितने न्यूक्लियोटाइड को ऐड करता है। तो यहाँ इन सभी एंजाइम में सबसे ज़्यादा जो प्रोसेसिविटी होती है वो डीएनए पोल थर्ड की होती है, इसीलिए सबसे ज़्यादा इसी को ही इस्तेमाल किया जाता है for the formation of DNA. ठीक है, चलिए तो देखो लिखा है DNA pol one display very limited processivity and possess three prime to five prime exonuclease activity allowing the fidelity of DNA replication. यानी उसकी प्रोसेसिविटी थोड़ी सी लिमिटेड होती है, ये तो बात सही है, केवल डीएनए पोल थर्ड की ही सबसे ज्यादा होती है, बाकी जो डीएनए पोल वन होता है उसकी जो प्रोसेसिविटी है वो लिमिटेड होती है।
साथ साथ उसके पास थ्री प्राइम से फाइव प्राइम की एक्सोन्यूक्लियस एक्टिविटी भी होती है, जिसमें वो ये क्या चेक करता है कि जो डीएनए रेप्लिकेशन हुआ है वो कितना एरर फ्री है, यानी उसमें कितनी कमियां हैं या फिर कितना वो सही बना है। ठीक है, तो ये बात हमने देखी भी है कि थ्री प्राइम फाइव प्राइम वो प्रूफ रीडिंग भी करता है। तो यानी फर्स्ट स्टेटमेंट हो जाएगा हमारा सही आंसर। सेकंड में लिखा है DNA pol third is suitable for the leading strand DNA synthesis due to its high processivity and 5 prime to 3 prime exonuclease activity that remove incorrect nucleotide incorporating during the DNA synthesis. मतलब बताया है कि ये जो डीएनए पोल थर्ड है ये केवल लीडिंग स्ट्रैंड, स्ट्रैंड के लिए ही सुटेबल होता है, तो ये स्टेटमेंट गलत है। साथ साथ कहा है कि उसके पास 5 प्राइम से 3 प्राइम एक्सोन्यूक्लियेज एक्टिविटी भी होती है, तो क्या ऐसा होता है? हमने अभी देखा है उसके पास 5 प्राइम से 3 प्राइम एक्सोन्यूक्लियेज एक्टिविटी नहीं होती है, 3 प्राइम से 5 प्राइम होती है। तो ये स्टेटमेंट इसलिए भी गलत है क्योंकि केवल लीडिंग के लिए नहीं बल्कि वो लैगिंग के लिए भी सुटेबल है, और दूसरा पॉइंट जो दिया है वो भी गलत है। तो ओवरऑल ये जो बी स्टेटमेंट है ये हो जाएगी गलत। सी में लिखा है DNA pol one possess the 5 prime to 3 prime exonuclease activity which allow removal of the RNA primer, while 5 prime to 3 prime polymerase activity allow it to fill the gap created by the removal of the RNA primer. ये बात बिल्कुल सही है। माना आपके पास ये कोई स्ट्रैंड है और यहाँ बना है प्राइमर और फिर बनता है एक नया स्ट्रैंड, तो ये जो पोल वन होता है, पोल वन सबसे पहले इसको रिमूव करता है, यहाँ से इसको रिमूव करेगा। कौन सी एक्टिविटी से रिमूव करेगा? देखो प्राइमर को रिमूव करता है ये 5 प्राइम टू 3 प्राइम, तो यहाँ पर ये इस्तेमाल करेगा अपनी 5 प्राइम से 3 प्राइम एक्सोन्यूक्लियेज एक्टिविटी को और इसको यहाँ से रिमूव कर देगा। उसके बाद फिर ये यूज करता है अपनी 5 prime to 3 prime polymerization activity और एक यहाँ पर नया डीएनए बना देता है इस तरीके से। ठीक है, तो ये स्टेटमेंट भी बिल्कुल सही दिया हुआ है। डी में लिखा है DNA pol third is suitable for the lagging strand DNA synthesis due to its low processivity and 5 prime to 3 prime exonuclease activity. तो ये ऑप्शन बिल्कुल ही गलत है, वो लैगिंग के लिए ही स्टेबल नहीं होता है, साथ साथ उसकी जो प्रोसेसिविटी है वो हाई भी होती है और साथ साथ 5 prime to 3 prime exonuclease activity उसके पास नहीं होती है। तो फोर्थ स्टेटमेंट भी गलत हो जाएगा, यानी सेकेंड फर्स्ट सही है और थर्ड सही है, ए और सी, ए और सी दिया है आपको फोर्थ ऑप्शन में। So fourth option will be the right answer for this question. Next question है, देखो ये भी जून 2022 शिफ्ट 2 का ही क्वेश्चन है। जितने भी अभी तक हमने किए हैं उसमें से केवल एक आया है जो कि जून 2022 शिफ्ट 1 का है, बाकी अभी तक ये सारे जून 2022 शिफ्ट 2 के क्वेश्चन ही आ रहे हैं। तो नेक्स्ट दिया है some of the steps in the process of eukaryotic DNA replication mention below require the hydrolysis of ATP. यानी यहाँ पर डीएनए रेप्लिकेशन में कुछ स्टेप्स होते हैं, इन सभी में से किस में हाइड्रोलिसिस ऑफ एटीपी का इस्तेमाल किया जाता है। देखो इसका मतलब है कि एटीपी जब कन्वर्ट हो जाए एडीपी में, जब ये कन्वर्ट हो जाता है एडीपी में, तब हम इसको बोलते हैं कि यहाँ पर एटीपी का हाइड्रोलाइसिस हुआ है। ठीक है, तो आपको बताना है कि कौन कौन से स्टेप में होता है। तो फर्स्ट दिया है फॉस्फोडाइएस्टर बॉन्ड फॉर्मेशन। देखो फॉस्फोडाइएस्टर बॉन्ड जो बनता है दो न्यूक्लियोटाइड के बीच में, उसमें कभी भी एनर्जी की रिक्वायरमेंट नहीं होती है, एटीपी को ब्रेक डाउन करने की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। तो ये स्टेटमेंट हो जाएगा गलत। इसके बाद बी में लिखा है DNA strand separation by the helicase. Obviously जब हेलिकेज डीएनए को सेपरेट कर रहा होता है, सिंगल स्ट्रैंडेड बना रहा होता है, तो उसे एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है। तो यानी कि यहाँ पर भी हेलिकेज को रिक्वायरमेंट होगी एटीपी से एडीपी के कन्वर्जन में। तो बी स्टेटमेंट हमारा सही हो जाएगा, ए गलत हो जाएगा। अच्छा, डी में लिखा है joining of the Okazaki fragment, यानी अगर जो ओकाजाकी फ्रेगमेंट बनते हैं उनको जोड़ने का काम करता है लाइगेज, और लाइगेज एंजाइम जो है उसको भी एटीपी के हाइड्रोलाइसिस की रिक्वायरमेंट होती है इन ब्रेक्स को आ, सील करने के लिए, मतलब बंद करने के लिए। तो ये स्टेटमेंट भी सही हो जाएगा। सी में लिखा है clamp loader association with clamp and DNA, तो यहाँ पर एटीपी की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। देखो इसमें काफी सारा कंफ्यूजन रहता है, मैं आपको समझा देती हूँ उसके बारे में एक बार। सबसे पहले आप यहाँ समझो कि जैसे ही ये जो हेलिकेज होता है, जब ये डीएनए को अनवाइंड कर रहा होता है, यानी सिंगल स्टैंडर्ड बना रहा होता है, उस दौरान ये एटीपी को इस्तेमाल करता है, मतलब एटीपी को एडीपी में कन्वर्ट करता है और वहां से जो एनर्जी मिलती है उसको इस्तेमाल करता है अनवाइंडिंग करने के लिए। लेकिन अगर हेलिकेज फिर से रिवाइंड हो जाता है, मतलब सॉरी, मतलब जो डीएनए है वो फिर से अगर रिवाइंड हो जाता है तो वहां एटीपी की रिक्वायरमेंट नहीं होती। सेकंड जो लाइगेज होता है वो भी एटीपी का इस्तेमाल करता है, एटीपी की एनर्जी को इस्तेमाल करता है जो आ, मतलब जो यहाँ गैप होते हैं उनको फिल करने के लिए, तो लाइगेज भी हो जाएगा और हेलिकेज भी हो जाएगा। देखिए नेक्स्ट ऑप्शन हमें दिया है, यहाँ पर हम बात करते हैं कि जो डीएनए पॉलीमरेज है उसके पास होता है बीटा बीटा क्लैंप, बीटा क्लैंप जिसको हम बीटा स्लाइडिंग क्लैंप भी बोलते हैं, जिसको हम बीटा स्लाइडिंग स्लाइडिंग क्लैंप भी बोलते हैं, जिसका काम होता है आगे बढ़ते रहना और डीएनए को रेप्लिकेट करते रहना। तो यहाँ पर इस बीटा स्लाइडिंग क्लैंप को डीएनए पर लोड करने का काम करता है क्लैंप लोडर, जिसको हम सीएल से लिख सकते हैं। तो मानो ये क्या है, क्लैंप लोडर है। तो यहाँ स्टार्टिंग में क्या हुआ है कि ये दोनों फैक्टर जो हैं अलग अलग हैं, मतलब अगर रेप्लिकेशन की रिक्वायरमेंट नहीं है तो वहां पर ये जो क्लैंप लोडर है ये अलग है और ये अलग है। लेकिन जैसे ये हुआ कि सेल के अंदर रेप्लिकेशन करना है तो ये क्लैंप लोडर, ये जो क्लैंप लोडर है साथ में इसको मान लेते हैं ये बीटा स्लाइडिंग क्लैंप है, ये दोनों जुड़ जाते हैं आपस में और साथ ही साथ यहाँ पर एटीपी का भी बाइंडिंग होता है। अभी देखो फर्क क्या है, केवल एटीपी का बाइंडिंग हुआ है ना कि उसको ब्रेक डाउन किया गया है। तो यहाँ पर स्लाइडिंग क्लैंप और बीटा स्लाइडिंग क्लैंप और क्लैंप लोडर और एटीपी ये तीनों जुड़ गए हैं। जुड़ने के बाद मानो ये डीएनए है और डीएनए पर यहाँ लोड करना है तो ये तीनों कॉम्प्लेक्स आते हैं, आने के बाद ये यहाँ पर एसोसिएट कर लेते हैं। तो अभी यहाँ है क्लैंप लोडर, यहाँ है बीटा क्लैंप और यहाँ है एटीपी। तो अब इनका एसोसिएशन हो गया है, इस क्लैंप लोडर का एसोसिएशन हो गया है डीएनए के साथ में भी, और बीटा क्लैंप जो स्लाइडिंग क्लैंप है उसके साथ में पहले से ही एसोसिएट हो रखा है। तो यहाँ एटीपी की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। फिर एटीपी की रिक्वायरमेंट कब होगी? जब ये डीएनए पर उसको लोड कर रहा होता है। अभी तो केवल एसोसिएट है डीएनए के साथ में, लेकिन जैसे ही वो इसको यहाँ लोड करता है उस दौरान ये जो एटीपी है जो कि इसने यहाँ पर अपने आप से बाइंड की थी उसको फिर ब्रेक डाउन किया जाता है एडीपी में, और यहाँ से जो एनर्जी निकलती है उस एनर्जी को ये क्लैंप लोडर इस्तेमाल करके बीटा स्लाइडिंग क्लैंप को यहाँ लोड कर देता है। ठीक है, तो तब एटीपी का इस्तेमाल होता है। अगर हमारे क्वेश्चन में आता कि जो क्लैंप लोडर है वो रिलीज कर रहा है बीटा स्लाइडिंग क्लैंप को, तो हमारा ऑप्शन वो सही होता कि वहां एटीपी का इस्तेमाल किया गया है। लेकिन देखो ऑप्शन में दिया क्या है, आपको दिया गया है कि clamp loader association with the clamp and the DNA, केवल एसोसिएट ही तो कर रखा है, अभी वो रिलीज नहीं कर रहा है। जैसे वो रिलीज करेगा तब एटीपी का इस्तेमाल किया जाएगा। इसीलिए हमारा जो सी स्टेटमेंट है ये गलत हो जाएगा, क्योंकि इस चीज के लिए एटीपी के हाइड्रोलिसिस की रिक्वायरमेंट नहीं है। ठीक है, तो मतलब यहाँ हमारा सही आंसर है the B option and the D option, यानी बी और डी, और बी और डी दिया है हमें फोर्थ ऑप्शन में, यानी fourth option will be the right answer. ठीक है, चलिए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। ये है जून 2021 शिफ्ट 1 का, अब आ गया है जून 2021। तो शिफ्ट 1 के क्वेश्चन में क्या दिया है, which one of the following protein is essential for both the initiation of DNA replication as well as the continue advance of the replication fork. यानी कि एक ऐसे प्रोटीन का नाम बताओ इन चारों में से जो कि इनिशिएशन जब होता है रेप्लिकेशन का तब भी यूज किया जाता है और जब तक रेप्लिकेशन खत्म ना हो जाए तब तक वो बना ही रहता है। तो ऐसा एंजाइम है, ऐसा प्रोटीन है हेलिकेज। हेलिकेज एक ऐसा, अ, एंजाइम या प्रोटीन है जो कि इनिशिएशन के टाइम पर ही आ जाता है और जब तक रेप्लिकेशन खत्म ना हो जाए तब तक हेलिकेज बना ही रहता है। तो देखो यहाँ पर कौन सा हेलिकेज है, ओआरसी हेलिकेज नहीं है, जेमिनिन भी नहीं है, सीडीसी सिक्स भी नहीं है। सीडीसी सिक्स का काम होता है लोड करने का। स्टार्टिंग में जब रेप्लिकेशन स्टार्ट होता है उस दौरान सीडीसी सिक्स जो है हेलिकेज को वहां पर लोड करता है। तो जैसे ये लोड कर देता है इसके बाद इसका काम खत्म हो जाता है, तो ये भी आंसर नहीं होगा। यहाँ पर जो सी डी सी फोर्टी फाइव दिया है, this is the part of M C M helicase, this is the part of M C M helicase, इसलिए ये इस्तेमाल किया जाएगा। ये एक ऐसा प्रोटीन है जो कि इनिशिएशन पर भी आएगा और रेप्लिकेशन को स्टार्ट करने में भी और रेप्लिकेशन को कंप्लीट करवाने में भी हेल्प करता है। तो देखो यहाँ पर एक कॉम्प्लेक्स होता है जिसको बोलते हैं हम C M G helicase. C M G helicase का मतलब क्या है? सेल डिवीजन साइकिल प्रोटीन, जिसको सी डी सी फोर्टी फाइव बोलते हैं, is required for the DNA synthesis during the genome duplication या फिर replication as a component of the C D C forty five, M C M और जी I N S. यानी जो हेलिकेज काम करता है वो तीन सब यूनिट से मिलकर बना हुआ है। एक होता है सी डी सी फोर्टी फाइव, एक होता है एम सी एम, एक होता है जी I N S, जिसको हम कंबाइनली सी एम जी बोलते हैं, सी एम जी हेलिकेज। जैसे आप यहाँ पर देख सकते हो, ये एमसीएम सब यूनिट है, ये C D C forty five है और यहाँ नीचे दिया हुआ है जी I N S, और इन तीनों को मिलाकर बोलते हैं सी एम जी हेलिकेज। ठीक है, तो इस क्वेश्चन के लिए हमारा सही आंसर हो जाएगा द सी ऑप्शन। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। ये भी जून 2021 शिफ्ट 1 का ही क्वेश्चन है। The following statement are made with reference to the DNA replication. यहाँ पर आपको कुछ स्टेटमेंट दी गई हैं डीएनए रेप्लिकेशन को लेकर। आपसे पूछा है which one of the following option represent all the correct statement, इनमें से कौन कौन सा सही है। तो फर्स्ट में लिखा है camptothecin cause intrastrand and interstrand cross link in DNA leading to the stalling of replication fork. यानी कि ये जो फैक्टर है, ये जो कंपाउंड है, ये इंट्रा स्ट्रैंड और इंटर स्ट्रैंड का क्रॉस लिंक करवाता है डीएनए में। मतलब कि मानो ये एक डीएनए है, ये भी दूसरा डीएनए है, तो इन दोनों स्ट्रैंड के बीच में क्रॉस लिंकिंग कराता है, साथ साथ इन दोनों के बीच में भी करवा सकता है, जिस वजह से जो रेप्लिकेशन फोक होती है वो स्टॉल हो जाती है, यानी रुक जाती है। तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल गलत है, क्योंकि जो कैम्पोथेसिन होता है, जिसको सीपीटी भी बोलते हैं, वो एक टोपोआइसोमरेज इनहिबिटर होता है, जो टोपोआइसोमरेज को इनहिबिट करता है, ना कि वो क्रॉस लिंकिंग को रोकने में और करवाने में हेल्प करता है। ठीक है, इसलिए जो फर्स्ट स्टेटमेंट है ये हो जाएगा गलत। बी में लिखा है prevention of the reinitiation of DNA replication during the same cell cycle is mediated by the regulating the loading of the initiator complex ORC। यानी कि देखो हमने पढ़ा है कि सेल साइकिल में, एक सेल साइकिल में केवल एक बार ही रेप्लिकेशन होता है, तो जैसे ही उस सेल साइकिल में एक बार रेप्लिकेशन हो जाता है वो दूसरी बार ना हो जाए, उस चीज़ को रोकने के लिए क्या किया जाता है, उस चीज़ को रोकने के लिए वहाँ पर ये जो इनिशिएटर कॉम्प्लेक्स है, जिसको मतलब इनिशिएटर कॉम्प्लेक्स यानी जो ओआरसी होता है, उसकी लोडिंग को मतलब वहाँ लोड करने को रेगुलेट किया जाता है। तो देखो ये स्टेटमेंट गलत है। गलत क्यों है कि सेल साइकिल के अंदर अगर हम फिर से रेप्लिकेशन को स्टार्ट नहीं करना चाहते हैं तो वहां पर हेलिकेज की लोडिंग को रेगुलेट किया जाता है, क्योंकि जैसे ही हेलिकेज आ जाएगा तो वो जरूर ही रेप्लिकेशन को स्टार्ट कर देगा। तो इसीलिए वहां पर हेलिकेज की जो लोडिंग होती है उसको रेगुलेट किया जाता है, ना कि ओआरसी कॉम्प्लेक्स को रेगुलेट किया जाता है। ठीक है, तो वहां पर जो लोडिंग है, अनलोडिंग है ऑफ the helicase, उसको रेगुलेट किया जाएगा। तो ये स्टेटमेंट भी गलत हो जाएगा। सी में लिखा है a glutamate to alanine mutation in the nucleotide building pocket of the DNA polymerase third could lead to the incorporation of the ribonucleotide in the extending DNA chain. यानी एक डीएनए पोल थर्ड है जो कि रेप्लिकेशन करता जा रहा है, लेकिन उसकी जो पॉकेट होती है उसमें अगर पॉइंट म्यूटेशन हो जाए, वहां पर जो ग्लूटामेट है उसको रिप्लेस कर दे एलेनिन, मतलब वहां पर ग्लूटामेट की जगह एलेनिन आ जाता है, तो उस डीएनए पॉलीमरेज थर्ड में म्यूटेशन हो जाता है और फिर वो डिस्क्रिमिनेट नहीं कर पाता कि जो न्यूक्लियोटाइड उसके पास आए हैं वो राइबोन्यूक्लियोटाइड है या फिर डीऑक्सीराइबोन्यूक्लियोटाइड है। और जो भी आता है, यानी अगर वहाँ पर राइबोन्यूक्लियोटाइड भी आ जाता है तो वो उसको भी इनकॉर्पोरेट करना स्टार्ट कर देता है। तो ये स्टेटमेंट सही है कि जैसे ही ये म्यूटेशन हो जाता है तो वो अनस्पेसिफिक हो जाता है, डिस्क्रिमिनेट नहीं कर पाता है, जिस वजह से वो राइबोन्यूक्लियोटाइड को, यानी जो आरएनए में मिलता है, उसको भी इनकॉर्पोरेट करना स्टार्ट कर देते हैं इनटू द डीएनए चेन। तो ये स्टेटमेंट सही है। अच्छा, फोर्थ में लिखा है a mutation in the gene encoding topoisomerase second could lead to the entanglement of the DNA daughter strand during the replication. हम सभी जानते हैं कि जो टोपोआइसोमरेज होता है उसका काम है कि जो भी सुपर कोइलिंग होती है, आइदर वो पॉजिटिव है आइदर वो नेगेटिव है, उसको ब्रेक करने का काम करता है, उसको ठीक करने का काम टोपोआइसोमरेज करता है। लेकिन यदि वहां पर टोपोआइसोमरेज सेकंड का जो इनकोड करने वाला जीन है उसमें अगर म्यूटेशन हो जाएगा तो मतलब टोपोआइसोमरेज सेकंड नहीं बनेगा, और अगर ये नहीं बनेगा तो वहां पर जो डीएनए का डोटर स्ट्रैंड बना है उसमें इंटेंगलमेंट हो जाएगा, यानी वो इस तरीके से कोलैप्स हो जाएगा, मतलब दूस, एक दूसरे में कोयल हो जाएंगे वे। इस वजह से ये स्टेटमेंट भी बिल्कुल सही है। ओके, तो यहाँ हम देख सकते हैं कि स्टेटमेंट हमारा सी सही है और डी सही है। सी और डी यानी third option will be the right answer. Next question आया हुआ है जून 2021 शिफ्ट 2 का क्वेश्चन है, मतलब यहाँ से जून 2021 के शिफ्ट 2 के क्वेश्चन स्टार्ट हो गए हैं। लिखा है given below are a set of enzyme in column A and enzyme activities in the column B. यहाँ आपको कॉलम ए दिया है, कॉलम बी दिया है, यहाँ कुछ एंजाइम्स बताए हैं, यहाँ इनका फंक्शन बताया है, आपको मैच करके बताना है कि कौन सा सही है। तो देखिए यहाँ बात की गई है टोपोआइसोमरेज वन के बारे में, टोपोआइसोमरेज सेकंड के बारे में, polymerase epsilon and polymerase delta, इनका क्या फंक्शन होता है। देखिए मैं आपको बता देती हूँ। जो डीएनए पॉलीमरेज एप्सिलॉन होता है, ठीक है, उसका काम होता है support the leading strand synthesis, यानी यूकैरियोटिक के अंदर ये एंजाइम मिलता है और ये लीडिंग स्ट्रैंड जो होता है उसकी सिंथेसिस को सपोर्ट करता है। जबकि यहीं पर अगर बात करें डीएनए पॉलीमरेज डेल्टा की, यानी कि पोल डेल्टा, उसका काम होता है सपोर्ट करना टू लैगिंग स्ट्रैंड सिंथेसिस, ठीक है। यहीं पर अगर बात करें टोपोआइसोमरेज वन की, तो ये टोपोआइसोमरेज सिंगल स्ट्रैंडेड निकिंग करता है, मतलब कि ये सुपर कोइलिंग को ब्रेक करता है, हटाता है, कैसे, निकिंग करके, यानी कि ये दो स्ट्रैंड जो हैं डीएनए के, अगर एक में ही कट लगता है तो उसको बोलते हैं निक करना, और अगर दोनों में कट लगता है दोनों स्ट्रैंड में तो उसको बोलते हैं ब्रेक। तो जो डीएनए पोल वन होता, टोपोआइसोमरेज वन होता है वो निकिंग करता है सिंगल स्ट्रैंड में, जबकि जो डीएनए टोपोआइसोमरेज सेकंड होता है वो सुपर कोइलिंग को हटाता है by the double strand break and ligation, ठीक है। तो यानी कि यहाँ हम मैच कर लेते हैं। ये टोपोआइसोमरेज वन क्या करता है, निक क्रिएट करता है, यानी ए का हो जाएगा फोर्थ। डीएनए टोपोआइसोमरेज सेकंड जो होता है ये ब्रेक लगाता है तो बी का हो जाएगा थर्ड। जो पॉलीमरेज एप्सिलॉन होता है वो लीडिंग स्ट्रैंड की सिंथेसिस करता है तो सी का हो जाएगा सेकंड, और जो डेल्टा होता है वो बनाता है ओकाजाकी फ्रेगमेंट यानी लैगिंग स्ट्रैंड, तो डी का हो जाएगा वन। तो देखिए ए का दिया हुआ है फोर्थ, तो ए का है फोर्थ, बी का है थर्ड, सी का दिया हुआ है सेकंड, सी का है सेकंड और डी का है वन, यानी first option will be the right answer for this question. चलिए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अच्छा, यहाँ पर आपको ये डायग्राम दिया हुआ है, कुछ थ्योरी पोर्शन दिया गया है। बेसिकली आपसे पूछा है कि यहाँ पर ये जो रेप्लिकेशन हो रही है वो बाई डायरेक्शनल है या यूनिडायरेक्शनल है, और इस थ्योरी पोर्शन में जो दिया गया है बस वो आपको बताया है डीएनए रेप्लिकेशन के बारे में। तो आप इस वीडियो को पॉज करके आप इसको रीड भी कर सकते हैं। क्वेश्चन के रिगार्ड में यहाँ एक्चुअली कुछ नहीं लिखा है, बस बेसिक इन्फॉर्मेशन दी है। अब देखो पूछा क्या है क्वेश्चन में, आपसे पूछा है कि यहाँ पर ये जो डायग्राम दिया हुआ है इसमें यूनि, यूनिडायरेक्शनल है या फिर बाई डायरेक्शनल रेप्लिकेशन हुआ है। तो देखो मैं आपको यहाँ पर बता देती हूँ कि ये होता है रेप्लिकेशन फोक। तो यानी यहाँ पर अगर ओरिजिन साइट यहाँ है तो कुछ चीज़ें इधर मूव करती हैं और कुछ चीज़ें इधर मूव करती हैं। इसे बोलते हैं bi directional mode of replication, यानी दो डायरेक्शन में एक साथ मूव कर रहा होता है, इस तरीके से भी और इस तरीके से भी। जबकि यूनिडायरेक्शनल का मतलब होता है कि जो ओरिजिन साइट है वो यहाँ पर होता है और ये जो फोक है, जो रेप्लिकेशन फोक है, वो केवल एक ही डायरेक्शन में मूव करती रहती है, दोनों तरफ मूव नहीं करती है, उसे बोलते हैं यूनिडायरेक्शनल। और, और अगर ओरिजिनल बीच में होता है तो दोनों साइड मूव करता है, इसे बोलते हैं बाई डायरेक्शनल। तो आप देख सकते हैं हमारे इस डायग्राम में जो ओरिजिन पॉइंट दिया गया है वो यहाँ पर है, ना कि बीच में है। तो इसलिए ये एक होगा यूनिडायरेक्शनल मोड ऑफ रेप्लिकेशन। तो देखो फर्स्ट में दिया है बाई डायरेक्शनल है तो पहले इसको हम कट कर देंगे। सेकंड में दिया है बाई डायरेक्शनल तो पहले हम इसको कट कर देंगे। थर्ड में और फोर्थ में दिया है कि यूनिडायरेक्शनल मोड ऑफ रेप्लिकेशन है, तो ये फर्स्ट पॉइंट तो हमने क्लियर कर लिया है। सेकंड में क्या पूछा है, synthesis of the Okazaki fragment mark C occur prior to those mark A and B. मतलब अब आपसे पूछा है कि ये तो ठीक है कि ये यूनिडायरेक्शनल है, लेकिन यहाँ पर जो फ्रेगमेंट बने हैं, इसको ए बोला है, इसको बी बोला है, इसको सी बोला है, इनमें से कौन सा फ्रेगमेंट पहले बना है। तो ऑब्वियसली ये भी बिल्कुल ईजी सी बात है। देखो यहाँ कोई डीएनए है, अगर ओरिजिन यहाँ से स्टार्ट हुआ है, मतलब यहाँ से चीजें स्टार्ट हुई हैं, तो यहाँ एक प्राइमर बनेगा और वो ऐसे मूव करेगा, यहाँ पर एक प्राइमर बनता है और ये ऐसे मूव करता है। फिर जैसे ये आगे और ओपन अप होता है तो एक प्राइमर यहाँ बनता है, फिर ये ऐसे मूव करता है। जब ये और ओपन अप होता है तो एक प्राइमर यहाँ बनता है, फिर ये ऐसे मूव करता है। फिर ये आगे जैसे ओपन अप होगा ये तो लगातार चलता रहेगा, लेकिन एक प्राइमर यहाँ बनेगा और फिर ये ऐसे मूव करेगा। ठीक है, यहाँ पर ओरिजिन पॉइंट होता है उसके पास में ही जो ओकाजाकी फ्रेगमेंट बना है वो सबसे पहले बनता है। तो इस डायग्राम में भी देखो जो ओरिजिन साइट है वो ये है, तो इसके पास में जो ओकाजाकी फ्रेगमेंट है ये सबसे पहले बना होगा और यहाँ पर ये नए बनते जाएंगे इस तरीके से। ठीक है, तो यानी कि जो सी है वो ए और बी से पहले बना है। तो देखिए थर्ड में लिखा है कि the synthesis of the Okazaki fragment mark C occur prior to those mark A और बी। तो ये स्टेटमेंट सही है, मतलब कि जो सी बना है, मतलब जिसको हमने मार्क किया है सी, वो पहले बना है किससे, ए से और बी से, यानी थर्ड ऑप्शन हो जाएगा सही। अच्छा, फोर्थ में क्या लिखा है, यहाँ तक तो सही था, लेकिन आगे बोल दिया है कि जो ओकाजाकी फ्रेगमेंट जिसको हमने ए मार्क किया है वो पहले बना है बी और सी से, इसलिए ये स्टेटमेंट हो जाएगी गलत। तो third option will be the right answer for this question. चलिए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की।
ये आ गया है जून 2020 शिफ्ट 2 का क्वेश्चन। यहाँ दिया है given below are few statement related to the DNA replication. यहाँ आपको डीएनए रेप्लिकेशन के रिगार्ड में कुछ स्टेटमेंट्स दी गई हैं। आपसे पूछा है which one of the following option represent the incorrect statement, गलत कौन सा है ये आपसे पूछा है। तो देखिए ए में लिखा है replication in eukaryotic chromosome from the origin is initiated multiple time in each cell cycle while it is initiated only once in each cell cycle at the origin in bacterial chromosome. मतलब इसमें कहा है कि जो रेप्लिकेशन होता है यूकैरियोटिक क्रोमोसोम का, वहां पर एक ही ओरिजिन से कई बार रेप्लिकेशन स्टार्ट हो जाता है एक ही सेल साइकिल में। तो ये स्टेटमेंट तो बिल्कुल गलत दिया है, हमने कई बार पढ़ा है, हालांकि हम हर बार पढ़ते हैं कि एक सेल साइकिल में एक ही बार रेप्लिकेशन होता है, दूसरी बार रेप्लिकेशन किया ही नहीं जाता। और हमारे इस स्टेटमेंट में दिया है कि एक सेल साइकिल में एक ओराइसी से कई बार रेप्लिकेशन स्टार्ट हो जाती है, तो ये स्टेटमेंट गलत है। ऐसा नहीं होता है, एक सेल साइकिल में एक ही बार होता है, तो ये हो जाएगा गलत स्टेटमेंट। बी में लिखा है improper reinitiation of replication in eubacterial chromosome is prevented by the hemimethylation status of the bacteria origin. इसमें कहा है कि अगर वहां पर मतलब बात की गई है बैक्टीरिया की, तो बैक्टीरिया के क्रोमोसोम का रेप्लिकेशन अगर इम्प्रॉपर तरीके से हुआ है, मतलब वो स्टार्ट ही कुछ इस तरीके से हुआ है कि चीज़ें गलत हैं, तो वहां पर उसको रोकने के लिए क्या किया जाता है, prevented by the hemimethylation status of the bacterial origin. देखो मैंने आपको बताया भी है इस वीडियो में, पहला शायद पहला या दूसरा क्वेश्चन था कि अगर जो डीएनए है अगर वो हेमीमिथाइलेटेड है तो वहां पर रेप्लिकेशन को रोका जाता है। अगर वो फुल्ली मिथाइलेटेड है या फिर नॉन मिथाइलेटेड है तो वहां रेप्लिकेशन हो सकती है, लेकिन अगर वो हेमी मिथाइलेटेड है तो वहां रेप्लिकेशन को रोका जाता है, नहीं होता है। तो ये स्टेटमेंट भी बिल्कुल सही दिया है। देखो लिखा क्या है, improper reinitiation of replication in eubacterial chromosome is prevented by the hemimethylation status of the bacterial origin. यानी अगर बैक्टीरिया का जो क्रोमोसोम है अगर वहां पर हेमीमिथाइलेशन कंडीशन है तो वहां पर रेप्लिकेशन को रोका जाता है, क्योंकि अगर इम्प्रॉपर रीइनिशिएशन होगा तो उसको पहले ही रोक दिया जाएगा। ठीक है, तो ये स्टेटमेंट सही हो जाएगी। सी में लिखा है DNA polymerase third is the major replication polymerase responsible for de novo synthesis of both leading and the lagging strand of DNA in E coli. इसके बारे में भी हम पढ़ के आ चुके हैं कि डीएनए पोल थर्ड जो होता है वो मेन एंजाइम है, क्योंकि उसकी प्रोसेसिविटी काफी हाई होती है और अच्छी प्रूफ रीडिंग होती है। तो वहां पर सबसे ज्यादा जो डीएनए पोल थर्ड है वो रेप्लिकेशन में हेल्प करता है, चाहे वो लीडिंग स्ट्रैंड हो चाहे वो लैगिंग स्ट्रैंड हो। तो ये स्टेटमेंट भी बिल्कुल सही है। फोर्थ में लिखा है rolling circle mode of replication produce multiple unit of the original molecule. यानी कि अगर वहां rolling circle mode of replication चलता है तो वो कई सारे जो ओरिजिनल मॉलिक्यूल है उसकी कई सारी कॉपीज बना देता है। तो ये स्टेटमेंट भी सही है। चलिए इसके बारे में मैं आपको बता देती हूँ। यहाँ पर देखो ये रोलिंग सर्कल होता कैसे है।
ये मानो आपके पास एक डबल स्ट्रैंडेड डीएनए है। सबसे पहले जो बाहर वाला स्ट्रैंड होता है उस पर एक निक लगता है। निक मैंने आपको अभी बताया है कि अगर केवल एक ही स्ट्रैंड में कट लगता है तो उसको निक बोलते हैं, और अगर दोनों स्ट्रैंड में लगता है तो उसको ब्रेक बोलते हैं। तो यहाँ पर निक होता है जो बाहर वाला स्ट्रैंड है उसमें। जैसे ही निक होता है तो ये डिस्प्लेस होना स्टार्ट कर देता है, तो यहाँ से वो निकलना स्टार्ट कर देता है, और जैसे जैसे ही निकलता जाता है ऐसे ऐसे ही यहाँ एक नया स्ट्रैंड बनने लगता है। और जब ये कंप्लीटली निकल जाता है तो मतलब ये जो सेकंड स्ट्रैंड बना है ये भी कंप्लीटली बनता जाएगा। बनने के बाद फिर ये अलग हो गया है और ये जो ब्लू वाला है ये भी अलग हो जाता है। तो यहाँ पर ये फिर से रेप्लिकेट करना स्टार्ट कर देता है और ये जो ब्लू निकला है ये भी रेप्लिकेट करना स्टार्ट कर देता है। तो इस तरीके से वो एक दो बार में ही जो उनका ओरिजिनल मॉलिक्यूल है, मतलब ये वाला जो है, उसकी कई सारी कॉपी बना देते हैं। देखो मैं एक बार फिर से बता देती हूँ। जैसे कि हमारे पास ये है डबल स्ट्रैंडेड डीएनए, पहले इधर कट लगता है तो कट लगने के बाद ये अलग हो जाता है और ये जो अंदर वाला है ये भी अलग हो जाता है, और यहाँ पर एक कॉपी तो उसने बनाई दी थी वो भी अलग हो जाती है। इसके बाद ये कॉपी तो बनी गई है, ये जो दो फ्रेगमेंट आए हैं उससे भी एक नया मॉलिक्यूल बनता है और इससे भी एक नया मॉलिक्यूल बनता है। ठीक है, तो इस तरीके से जो रोलिंग सर्कल मॉडल होता है वो कई सारे मल्टीपल यूनिट्स बना देता है ओरिजिनल मॉलिक्यूल की। तो ये स्टेटमेंट भी बिल्कुल सही है। हमसे पूछा है गलत कौन सा है, केवल अभी तक हमें फर्स्ट स्टेटमेंट ही गलत लगा है, यानी A only is the right answer for this question. चलिए बात करते हैं अगले सवाल की। हम्म, लिखा है the following statement are made with reference to the replication of DNA. DNA के रेप्लिकेशन के रिगार्ड में ही आपको यहाँ पर स्टेटमेंट दी गई है। पूछा है which one of the following option represent the incorrect statement, गलत गलत कौन सा है। ठीक है, तो ए में लिखा है the eukaryotic counterpart of the bacterial beta clamp protein is proliferating cell nuclear antigen. मतलब कि यूकैरियोट के अंदर जो काम पीसीएनए करता है बैक्टीरिया के अंदर वही काम बीटा क्लैंप प्रोटीन करता है। ठीक है, तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है कि बैक्टीरिया के अंदर जो बीटा क्लैंप होता है उसका काम जो भी है यूकैरियोटिक के अंदर वो सेम काम पीसीएनए करता है। तो ये बात बिल्कुल सही है। और पीसीएनए का फुल फॉर्म होता है प्रोलिफरेटिंग सेल न्यूक्लियर एंटीजन, यानी पीसीएनए। तो ये स्टेटमेंट सही है। बी में लिखा है mutation inactivating one of the subunit of MCM two two seven complex negatively affect the initiation of DNA replication in eukaryote but has no effect on elongation of the replication fork. कहा है कि अगर डीएनए हेलिकेज में कोई म्यूटेशन हो जाता है तो उससे जो इनिशिएशन है रेप्लिकेशन का वो तो अफेक्ट नहीं होता, लेकिन जो उसका मतलब इलोंगेशन है वो अफेक्ट होता है। तो ये स्टेटमेंट गलत हो जाएगी, क्योंकि अभी हम एक क्वेश्चन करके आए हैं जिसमें हमने देखा है कि हेलिकेज का रोल इनिशिएशन में भी होता है एज वेल एज इलोंगेशन में भी होता है। तो अगर हेलिकेज में म्यूटेशन हुआ है तो इनिशिएशन भी अफेक्ट होगा एज वेल एज इलोंगेशन भी अफेक्ट होगा, लेकिन इसमें कहा है कि इनिशिएशन पर तो कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा।
मतलब इनिशिएशन पर, पर तो इफेक्ट पड़ेगा लेकिन इलोंगेशन पर कोई इफेक्ट नहीं होगा, इसलिए ये स्टेटमेंट गलत हो जाएगा। ठीक है, दोनों दोनों ही एक्टिविटी पर इफेक्ट पड़ता है। सी में लिखा है all DNA polymerase responsible for replicating the eukaryotic genome catalyse the DNA chain extension in DNA template dependent manner. यानी जितने भी डीएनए पॉलीमरेज हैं जो कि रेप्लिकेशन करते हैं यूकैरियोटिक जीनोम का, वो सभी कैसे होते हैं, डीएनए पर, मतलब डीएनए की टेम्पलेट पर डिपेंड होते हैं। तो ये स्टेटमेंट गलत हो जाएगा क्योंकि यहाँ पर ये जो वर्ड है ऑल, इसने गलत कर दिया है। मोस्टली डीएनए पॉलीमरेज ऐसे होते हैं जो कि डीएनए टेम्पलेट डिपेंडेंट मैनर में काम करते हैं, लेकिन सारे ऐसे नहीं होते हैं। एग्जाम्पल मैं आपको बता सकती हूँ, जो टीडीटी जो पॉलीमरेज है, ये एक ऐसा डीएनए पॉलीमरेज है जो कि टेम्पलेट पर डिपेंड नहीं करता, मतलब कि उसे डीएनए की प्री एग्जिस्टिंग टेम्पलेट की रिक्वायरमेंट नहीं है, वो खुद से ही एक नया डीएनए बना देता है। तो चलिए इसके बारे में मैं आपको थोड़ा सा बता देती हूँ। इसका फुल फॉर्म है टर्मिनल डीऑक्सी न्यूक्लियोटाइडल ट्रांसफरेज TDT, और ये एक ऐसा डीएनए पॉलीमरेज है जो कि टेम्पलेट इंडिपेंडेंट होता है। That catalyze the incorporation of deoxynucleotide at the 3 prime hydroxyl terminus of the DNA. ये करता क्या है, टी टी डी टी करता क्या है, is a DNA polymerase that is present in the immature pre B and pre T cells. ये कहाँ प्रेजेंट होता है ये एंजाइम, ये जो प्री मैच्योर मतलब जो इमेच्योर प्री बी और प्री टी सेल होते हैं जो मतलब डिफेंस में हेल्प करते हैं, वहां प्रेजेंट होता है। और करता क्या है, T D T insert N nucleotide to the V D J gene segment during the rearrangement of the gene. यानी कि जो एंटीबॉडीज बनती हैं उनमें हम देखते हैं काफ़ी सारे वेरिएबल रीजन्स होते हैं, तो उनकी फॉर्मेशन में उनको वेरी करने के लिए ये एंजाइम हेल्प करता है और टेम्पलेट पर डिपेंड नहीं होता है। तो इस वजह से ये जो स्टेटमेंट है ये हो जाएगी गलत, सी स्टेटमेंट हो जाएगा गलत। डी में लिखा है The FEN1 protein play a role in the synthesis of the lagging strand during the DNA replication as well as in the base excision repair. यहाँ पर जो FEN1 होता है ये एक ऐसा प्रोटीन है जो कि लैगिंग स्ट्रैंड के सिंथेसिस में भी हेल्प करता है, एज वेल एज वो जो बेस मतलब रिपेयर सिस्टम होता है, बेस एक्सीजन रिपेयर सिस्टम होता है, वहां पर भी हेल्प करता है। तो ये स्टेटमेंट भी सही है। देखो FEN1 का फुल फॉर्म क्या है, flap structure specific endonuclease 1। Process the five prime five prime end of Okazaki fragment in lagging strand DNA synthesis. देखो इसमें स्टेटमेंट uh, में दिया है कि जो फैन है मतलब FEN है, ये रोल प्ले करता है in the synthesis of lagging strand, ना कि इसमें ये कहा है कि ये जो फैन है ये ही लैगिंग स्ट्रैंड बनाता है। तो ये लैगिंग स्ट्रैंड की फॉर्मेशन में कैसे हेल्प करता है, क्योंकि इनके बीच में जो प्राइमर बनते हैं उनको हटाने में हेल्प करता है। ठीक है, तो process the five prime end of Okazaki fragment in lagging strand DNA synthesis.
साथ साथ वहाँ पर जो एक्सीजन रिपेयर होते हैं उसमें भी ये हेल्प करता है। तो ये स्टेटमेंट हो जाएगा सही, यानी D statement will be the right answer. तो गलत कौन कौन सा है? बी गलत है, सी गलत है, हमसे पूछा भी है कि गलत कौन सा है, तो मतलब हमारा second option will be the right answer for this question. Next question है जून 2019 का। During the replication RNase H remove all the RNA primer except the ribonucleotide directly linked to the DNA end. This is because, यानी ये क्वेश्चन आया हुआ है RNase H के बारे में। देखो यहाँ होता क्या है कि हमने देखा है कि ये डीएनए है और उससे जब नया डीएनए बनता है तो यहाँ प्राइमर बनता है, यहाँ प्राइमर बनता है और यहाँ फिर डीएनए की फॉर्मेशन स्टार्ट होती है। तो इस प्राइमर को हटाने के लिए एक एंजाइम इस्तेमाल किया जाता है जिसका नाम है राइबोन्यूक्लिएज एच या फिर आरएनएज एच। अब ये आरएनएज एच क्या करता है, मानो ये प्राइमर के न्यूक्लियोटाइड है, ये प्राइमर के न्यूक्लियोटाइड है और यहाँ से स्टार्ट हो गए हैं डीएनए के न्यूक्लियोटाइड, मतलब ये डीएनए का है, ये भी आरएनए का है, आरएनए यानी प्राइमर का है, प्राइमर का है। तो ये जो आरएनएज एच होता है ये इसको भी ब्रेक कर देता है, ब्रेक कर देता है, लेकिन यहाँ पर जो डीएनए और आरएनए के बीच वाला जो होता है इसको ये ब्रेक नहीं कर पाता। क्यों नहीं कर पाता? क्योंकि RNase H are enzyme that cleave the RNA of RNA and DNA hybrid that form during the replication and repair. It can only cleave the bond between the two ribonucleotide. इसका बस ये काम है कि केवल दो जो राइबोन्यूक्लियोटाइड हैं केवल इनके बॉन्ड को ही ब्रेक कर पाएगा। अगर आरएनए का न्यूक्लियोटाइड और डीएनए का न्यूक्लियोटाइड है तो इसके बीच के बॉन्ड को ये कट नहीं कर पाएगा। ठीक है, तो देखो इसका आंसर क्या हो जाएगा, it can only cleave the bond between two ribonucleotide. इसी वजह से वो जो डीएनए का न्यूक्लियोटाइड है और आरएनए का न्यूक्लियोटाइड है यानी प्राइमर का न्यूक्लियोटाइड है उसके बॉन्ड को ब्रेक नहीं कर पाता है, क्योंकि वो केवल, अच्छा ये नहीं सेकंड ऑप्शन है, क्योंकि वो केवल क्लीव कर सकता है वो बॉन्ड जो कि दो राइबोन्यूक्लियोटाइड के बीच में है, यानी second option will be the right answer. Second option will be the right answer. Next question है, following statement have been made about the removal of supercoiling produced by the DNA unwinding at the replication fork. ये स्टेटमेंट दी गई है आपको डीएनए टोपोआइसोमरेज के बारे में, यानी जो सुपर कॉइलिंग होती है उसके बारे में। तो चार स्टेटमेंट दिए हैं और पूछा है which one of the following option has all the correct statement, कौन कौन से सही स्टेटमेंट है ये आपको बताना है। फर्स्ट में लिखा है accumulation of super coil in the result of DNA helicase activity during the unwinding of the DNA. मतलब लिखा है कि डीएनए में ये जो सुपर कॉइलिंग होती है, अच्छा सुपर कॉइलिंग का मतलब क्या है, चीजें और ज्यादा कॉम्प्लेक्स हो जाना, फंस जाना। तो ये किसके कारण होता है, ये हेलिकेज के कारण होता है। अब देखो ऐसा क्यों है, आपके पास अगर कोई भी एक ऐसी चीज़ है जो कि, अ, मतलब इस तरीके से जुड़ी हुई है, जैसे कि डीएनए होता है, और अगर आप उसके दो एंड पकड़ के इस तरीके से खोलोगे तो आप पाओगे कि जो आगे वाला पोर्शन है उसमें और चीज़ें कॉम्प्लेक्स हो गई हैं, सुपर कॉइलिंग हो गई है। तो वो कैसे हुई है, हेलिकेज के कारण होती है। तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है कि जो सुपर कॉइल वहाँ एक्यूमुलेट होती है वो किस चीज़ का रिजल्ट है, वो डीएनए हेलिकेज की एक्टिविटी का रिजल्ट है जब वो अनवाइंड कर रहा होता है डीएनए को। जैसे कि देखो इसमें दिखाया भी है, यहाँ पर ये हेलिकेज मूव करता जाएगा, जैसे जैसे ये मूव करता है तो आगे भी सुपर कोइलिंग होती है, मतलब आगे चीजें कॉम्प्लेक्स होती हैं और पीछे भी सुपर कोइलिंग होती है। लेकिन डिफरेंस ये है कि उस हेलिकेज के आगे जो सुपर कोइलिंग होती है उसको पॉजिटिव सुपर कोइलिंग बोलते हैं, उसके पीछे जो सुपर कोइलिंग होती है उसको नेगेटिव बोलते हैं। तो यहाँ पर ऐसा होता है कि इस हेलिकेज के कारण ही सुपर कोइलिंग का एक्यूमुलेशन होता है, तो ये स्टेटमेंट हो जाएगा सही। बी में लिखा है problem of DNA supercoiling is valid only for the circular chromosome for bacteria and not for the linear chromosome. यानी कि सुपर कोइलिंग की ये जो दिक्कत है ये केवल सर्कुलर डीएनए के लिए होती है, लीनियर के लिए नहीं है, तो ये स्टेटमेंट गलत हो जाएगी। सर्कुलर जो होता है उसमें भी सुपर कोइलिंग होती है और जो लीनियर डीएनए होता है उसमें भी सुपर कोइलिंग होती है। आइदर जो ट्रांसक्रिप्शन होता है उसमें भी सुपर कोइलिंग देखने को मिलती है जब ट्रांसक्रिप्शन होता है, जब रेप्लिकेशन होता है तब भी, चाहे वो लीनियर हो चाहे वो सर्कुलर हो, सभी में सुपर कोइलिंग की प्रॉब्लम रहती है। तो ये स्टेटमेंट हो जाएगा गलत, क्योंकि इसमें लिखा है कि केवल सर्कुलर में है, लीनियर में नहीं है। सी में दिया है super coiling of DNA is remove by the topoisomerase by breaking either one और both strand of DNA on the unreplicated DNA in front of the replication fork. यानी कि ये जो टोपोआइसोमरेज होते हैं ये सुपर कोइलिंग, जो डीएनए की सुपर कोइलिंग है उसको कैसे रिमूव करते हैं, या तो वो एक ही स्ट्रैंड पर कट करते हैं जिसको निक बोलते हैं, या तो वो दोनों स्ट्रैंड को कट करते हैं जिसको ब्रेक बोलते हैं। अभी हम देख के भी आए कि टोपोआइसोमरेज वन होता है, टू होता है, वन निक क्रिएट करता है सुपर कोइलिंग को हटाने के लिए, और जो सेकंड होता है टोपोआइसोमरेज सेकंड जो होता है वो ब्रेक करता है सुपर कोइलिंग को हटाने के लिए। तो ये बात बिल्कुल सही लिखी है कि टोपोआइसोमरेज या तो ब्रेक करते हैं, मतलब एक पर ही स्टैंड पर या दोनों पर, किस लिए, ताकि वो इस सुपर कोइलिंग को रिमूव कर सके। तो ये स्टेटमेंट सही है। डी में लिखा है both topoisomerase one and topoisomerase second can remove the positive super coiling during the replication. तो ये बात भी बिल्कुल सही है, चाहे वहां नेगेटिव सुपर कोइलिंग हो चाहे पॉजिटिव हो, टोपोआइसोमरेज वन और टू दोनों को ही रिमूव कर सकता है। और लिखा भी है यहाँ पर कि चाहे टोपोआइसोमरेज वन हो चाहे टू हो, वो पॉजिटिव सुपर कोइलिंग को रिमूव कर सकते हैं। ये स्टेटमेंट भी बिल्कुल सही है। ठीक है, तो देखो जैसे कि यहाँ दिखाया भी है कि टोपोआइसोमरेज जो वन होता है वो सुपर कोइलिंग को रिमूव कर सकता है with the help of a single cut यानी निक, और टोपोआइसोमरेज सेकंड जो होता है it remove the positive super coiling by the break, यानी कि दोनों ही स्टैंड में ब्रेक लगता है। तो ये स्टेटमेंट भी हमारा सही हो जाएगा। हमसे पूछा है सही कौन कौन सा है, तो आप देख सकते हैं केवल बी गलत है, और बी गलत है तो ये भी कट कर देंगे, ये भी कट कर देंगे, ये भी कर देंगे। Third option will be the right answer. Next question दिया है in E coli chromosomal DNA replication which one of the following statement is true. यहां पर आपको चार स्टेटमेंट देके रखी हैं ई कोलाई के रेप्लिकेशन के रिगार्ड में, पूछा है कौन सा स्टेटमेंट सही है। तो देखिए वन में लिखा है DNA polymerase one is the main polymerase required for the DNA replication, यानी डीएनए रेप्लिकेशन में जो मेन एंजाइम है वो डीएनए पोल वन होता है। ये स्टेटमेंट गलत है। अभी हम पढ़ के भी आए थे लास्ट क्वेश्चन में कि जो डीएनए पोल थर्ड होता है ये मेन एंजाइम है, क्योंकि इसकी प्रोसेसिविटी काफी हाई होता है, होती है, तो वो स्पीडली डीएनए को रेप्लिकेट करता चलता है। तो देखो इसका मतलब ये नहीं है कि डीएनए पोल वन इंपॉर्टेंट नहीं है, डीएनए पोल वन काफ़ी इंपॉर्टेंट है लेकिन मेन नहीं है बस, ठीक है। इस वजह से ये फर्स्ट स्टेटमेंट हो जाएगा गलत, क्योंकि इसमें लिखा है कि डीएनए पोल वन मेन होता है, तो ये स्टेटमेंट गलत हो जाएगा। सेकंड में लिखा है DNA polymerase one identified originally by the Kornberg as the one responsible for the replication is not important for the DNA replication process। तो ये स्टेटमेंट भी गलत हो जाएगा। इसमें लिखा है कि डीएनए पोल वन को कॉर्नबर्ग ने आइडेंटिफाइड किया था और ये देखा था कि ये रेप्लिकेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल है लेकिन इंपॉर्टेंट नहीं है, ये बात गलत है। डीएनए पोल वन काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि हम जानते हैं कि प्राइमर को रिमूव केवल डीएनए पोल वन ही कर सकता है, कोई और एंजाइम नहीं कर सकता है, तो वहां पर इसकी रिक्वायरमेंट होती है, इसलिए ये इंपॉर्टेंट है बट मेन नहीं है, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट भी गलत हो जाएगी। थर्ड में लिखा है requirement of DNA pol one in is in the context of the removal of RNA primer needed for the DNA synthesis and then fill in the same with DNA equivalent। यानी कि डीएनए पोल वन का क्या रिक्वायरमेंट होता है, मतलब क्यों रिक्वायरमेंट होता है, क्योंकि वो आरएनए प्राइमर को रिमूव करता है, साथ साथ वहां पर एक नया डीएनए भी बनाता है। तो ये तो हमने पढ़ा ही है कि डीएनए पोल वन ही प्राइमर को रिमूव करता है, फिर अपनी फाइव प्राइम टू थ्री प्राइम जो पॉलीमराइजेशन एक्टिविटी होती है उसकी हेल्प से वो नया डीएनए भी बना देता है। तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही हो जाएगी। फोर्थ में लिखा है DNA polymerase one is the primary enzyme for the error prone DNA synthesis in the response to the source. देखो एक ऐसा एंजाइम जिसके पास, एक ऐसा डीएनए पोल, पॉलीमरेज एंजाइम जिसके पास प्रूफ रीडिंग की एक्टिविटी नहीं होती है, वो ऐसी रेप्लिकेशन करते हैं जिसमें बहुत सारे एरर होते हैं। और हमने पढ़ा है कि डीएनए पोल वन जो है उसके पास प्रूफ रीडिंग की एक्टिविटी भी होती है, प्राइमर को रिमूव करने की एक्टिविटी भी होती है, डीएनए को बनाने की एक्टिविटी भी होती है। तो डीएनए पोल वन के पास अगर प्रूफ रीडिंग की एक्टिविटी है तो वो ऐसी रेप्लिकेशन नहीं करेगा जिसमें एरर होगा, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट गलत हो जाएगा क्योंकि इसमें कहा है कि डीएनए पोल वन ऐसा एंजाइम है जो कि एरर प्रोन डीएनए सिंथेसिस करता है, ठीक है। तो यानी हमारा सही आंसर हो जाएगा the third option. Third option में सब बातें सही लिखी हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है। अच्छा, मैंने आपको यहाँ फिर से ये टेबल दे दी है जो कि आपको अच्छे से फिर से याद करना है, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं। ये दिसंबर 2019 का क्वेश्चन है। The figure below show the structure of the replication fork. यहाँ पे आपको रेप्लिकेशन फोर्क दी गई है और फिर आपसे पूछा है कि based on this information following statement are made. इसके बिहाफ पर कुछ स्टेटमेंट यहाँ बताई गई हैं, ए, बी और C. Which one of the following option represent the correct statement. बताना है कि इन तीनों में से कौन सा सही स्टेटमेंट है, ठीक है, ये आपको बताना है। तो देखो यहाँ आपको डायग्राम ये दिया गया है। अब आप देख सकते हैं कि जो ओरिजिन है वो यहाँ से हुआ है क्योंकि ये रेप्लिकेशन कंप्लीट इस तरीके से है और आपको केवल ये पोर्शन दिखाया गया है, केवल ये जो इधर वाला पोर्शन है ये आपको दिखाया गया है यहाँ पर। तो ओरिजिन जो है स्टार्ट हुआ है यहाँ से, तो पहले एक प्राइमर यहाँ बना, चीजें ऐसे स्टार्ट हुई, एक प्राइमर पहले यहाँ बना, फिर ऐसे हुआ, फिर प्राइमर बना, फिर ऐसे हुआ, फिर प्राइमर बना, फिर ऐसे हुआ, ठीक है। तो जो प्राइमर या फिर जो ओकाजाकी फ्रेगमेंट ओरिजिन के पास होता है वो सबसे पहले बनता है। अभी मैंने आपको लास्ट में भी बताया था कि ऐसा ओकाजाकी फ्रेगमेंट या फिर ऐसा प्राइमर जो कि ओरिजिन के पास में बना है वो सबसे पहले बना होगा, और जो इससे जितना दूर होगा वो उतना ही बाद में बना है, ठीक है। तो यहाँ जो फोर्थ लिखा हुआ है, ये जो फोर्थ लिखा हुआ है ये ऐसा प्राइमर है जो कि सबसे पहले बना है। जिस पर थर्ड लिखा हुआ है ये ऐसा प्राइमर है जो कि सेकंड टाइम बना है, और जिस पर लिखा हुआ है सेकंड ये ऐसा प्राइमर है जो कि थर्ड टाइम पे बना है, ठीक है। तो स्टेटमेंट में कुछ ऐसा ही दिया हुआ है। देखो ए में क्या लिखा है कि one represent the leading strand while second और थर्ड और fourth represent the Okazaki fragment. कितना आसान सा क्वेश्चन है। ये जो वन है ये कंटिन्यूअस है तो ये लीडिंग स्ट्रैंड होता है, ये डिसकंटिन्यूअस है और उसमें ये जो पार्ट दिए हैं इनको ओकाजाकी फ्रेगमेंट बोलते हैं। तो ये बात बिल्कुल सही है, फर्स्ट स्टेटमेंट हो जाएगा सही। बी में लिखा है among the Okazaki fragment synthesis of the fourth occur prior to the synthesis of third and second. मैं आपको अभी बता के आई हूं कि जो फोर्थ वाला होता है वो पहले बना है थर्ड से और सेकंड से, तो ये बात भी बिल्कुल सही है, यानी सेकंड ऑप्शन भी सही है। थर्ड में लिखा है among the Okazaki fragment synthesis of the second occur prior to the synthesis of the third and fourth, ये स्टेटमेंट गलत हो जाएगा। तो अगर ऐसा कोई क्वेश्चन आता है तो बस आपको ये चेक करना है कि ओरिजिन कहाँ से हुआ है, और फिर ये चेक करना है कि ओरिजिन के पास वाला जो ओकाजाकी फ्रेगमेंट है या फिर प्राइमर है वो कौन सा है, तो सबसे पहले वो ही बना होगा, ठीक है। तो यानी कि यहाँ पर थर्ड गलत है, ए और बी सही है, और ए और बी दिया है हमें थर्ड ऑप्शन में, यानी कि third option will be the right answer. चलिए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। नेक्स्ट दिया है in the diagram below the dotted line mark the point of initiation of bidirectional replication. ये डायग्राम दिया है और इसके रिगार्ड में आपको यहाँ पर चार स्टेटमेंट दी हैं और पूछा है which one of the following option represent the combination of the correct statement. ये डायग्राम दिया है तो ठीक है, ओके। और पूछा क्या है हमसे, देखो फर्स्ट में लिखा है on the right side of the dotted line leading strand synthesis occur using the upper strand as the template. ठीक है, इसको एक बार ड्रॉ ही करना पड़ेगा। ये है हमारे पास जो कि क्वेश्चन में दिया हुआ है, ठीक है, और इसे बोला है फाइव प्राइम, इसे बोला है थ्री प्राइम, इसे बोला है थ्री प्राइम, इसे बोला है फाइव प्राइम। और ये जो डॉटेड लाइन है ये वो साइट है जहां से ओरिजिन हुआ है, यानी जहां से रेप्लिकेशन स्टार्ट हुआ है, मतलब ये पॉइंट मान लेते हैं ये, ठीक है। तो सबसे पहले बनेगा यहाँ पर एक प्राइमर, ये फाइव प्राइम है तो ये थ्री प्राइम होगा, ये थ्री प्राइम है तो ये फाइव प्राइम, और यहाँ प्राइमर बना है तो ये ऐसे मूव करेगा, ठीक है। ऐसे ही यहाँ एक प्राइमर बनेगा, तो ये फाइव है तो ये थ्री है, ये थ्री है तो ये फाइव है, ये फाइव है तो ये इस साइड मूव करेगा ऐसे, ठीक है। और हम जानते हैं बाई डायरेक्शनल में ये कॉन्टिन्यूअस बना है तो ये बनता है फिर डिसकॉन्टिन्यूअस इस तरीके से। यहाँ पर ये कॉन्टिन्यूअस गया है तो ये जाएगा डिसकॉन्टिन्यूअस, ठीक है, यहाँ प्राइमर बनता है, यहाँ प्राइमर बनता है, यहाँ प्राइमर बनता है, इस तरीके से यहाँ प्राइमर बनेगा, यहाँ बनेगा और यहाँ बनेगा, ठीक है। और डॉटेड लाइन जो दी है हमें वो ये दी है। तो ये हमारा इस डायग्राम का नेक्स्ट पार्ट मान सकते हैं आप, जब रेप्लिकेशन होना स्टार्ट हो जाता है। हमसे पूछा क्या है, देखिए फर्स्ट में लिखा है on the right side of the dotted line leading strand synthesize occur using the upper strand as the template. यानी कि जो डॉटेड लाइन है उसके राइट साइड में बनेगा लीडिंग स्ट्रैंड, क्या करके, जो अपर स्ट्रैंड होता है उसको एज अ टेम्पलेट लेकर। तो इस डॉटेड लाइन के राइट साइड में जो अपर स्ट्रैंड बना है वो लीडिंग नहीं है, वो लेगिंग है। तो हमारा फर्स्ट स्टेटमेंट हो जाएगा गलत, क्योंकि इसमें लिखा है कि डॉटेड लाइन के राइट साइड में लीडिंग स्ट्रैंड बना है। So this statement will be the wrong. B में लिखा है on the right side of the dotted line leading strand synthesize occur using the lower strand as the template. बिल्कुल सही बात है, इस डॉटेड लाइन के राइट साइड में जो लीडिंग स्ट्रैंड बना है वो लोअर स्ट्रैंड को एज अ टेम्पलेट बना के तब बना है, तो यानी बी स्टेटमेंट हो जाएगा सही। सी में लिखा है a ligase deficient mutant would affect the replication of the upper strand on the left side of the dotted line. ये जो डॉटेड लाइन है उसके लेफ्ट साइड में, यानी कि यहाँ पर, तो देखो लाइगेज एंजाइम क्या करता है, प्राइमर जब रिमूव हो जाते हैं, नया डीएनए बन जाता है, उसके बाद जो वहां पर थोड़ा सा गैप रह जाता है उसको सील करने में हेल्प करता है। तो क्योंकि लीडिंग स्ट्रैंड में केवल एक ही प्राइमर बना है तो बस यहाँ पर ही गैप को सील करना है। जबकि अगर बात करें लैगिंग स्ट्रैंड की तो वहां हर जगह पर प्राइमर है, तो सबसे ज्यादा लाइगेज की रिक्वायरमेंट हमें इस स्ट्रैंड पर होती है। तो अगर वहां लाइगेज का म्यूटेशन हुआ है तो डॉटेड लाइन के लेफ्ट साइड में सबसे ज्यादा अफेक्टेड कौन होगा, नीचे वाला या ऊपर वाला? नीचे वाला होगा, क्योंकि इसमें लाइगेज की ज्यादा रिक्वायरमेंट है। स्टेटमेंट में कहा क्या है, a ligase deficient mutant would affect replication of the upper strand, नहीं, वो लोअर स्ट्रैंड को अफेक्ट करेगा। So a ligase deficient mutant would affect the replication of the lower strand on the left side of the dotted line, यानी D will be the right answer. तो बी सही है, डी सही है, यानी कि third option will be the right answer for this question. Okay, चलिए तो ये क्वेश्चन भी हमने सोल्व कर लिया है। अब बात आ गई है जून 2018 के क्वेश्चन की। E. coli take 40 minutes to duplicate its genome using a bidirectional mode of replication. If E. coli were to use unidirectional mode of replication, synthesize a full copy of DNA complementary to just one of the strand of the genome, it would take. यानी कि E. coli अगर अपने पूरे जीनोम को रेप्लिकेट करता है with the help of bidirectional mode of replication तो लगती है वहां पर 40 मिनट। अगर वो यूनिडायरेक्शनल से मूव करता है तो कितना टाइम लगेगा? ऑब्वियसली 80 मिनट लगेगा। देखो अगर हमारे पास ऐसा जीनोम है, रेप्लिकेशन फोर्क बना है, अगर वो इधर भी मूव कर रहा है और इधर भी मूव कर रहा है तो इसने लगाया है टोटल 40 मिनट, इसने लगाया है टोटल 40 मिनट। इधर भी मूव करता है, इधर भी मूव करता है तो, लेकिन अगर जीनोम में केवल ये एक साइड मूव करना स्टार्ट कर दे, लाइक ऐसे तो बना ही है, केवल बस ये यहाँ से मूव करना स्टार्ट करे तो ये टोटल 80 मिनट लगाएगा, डबल हो जाएगा, क्योंकि अभी तो हाफ काम इधर हो गया था, हाफ काम इधर हो गया था, लेकिन अब क्या है, ये कंप्लीट ही बनाना पड़ेगा पूरा एक ही रेप्लिकेशन फोर्क को, तो यानी कि ये 80 मिनट लगाएगा, डबल हो जाएगा। ठीक है, तो इसका आंसर होगा द 80 मिनट्स। ठीक है, थर्ड ऑप्शन। ओके, तो सारे क्वेश्चन हमने सोल्व कर लिए हैं। तो जून 2018 तक, मतलब कि 2022 से लेकर 2018 तक जितने भी क्वेश्चन एप्लीकेशन से आए हैं वो सब हमने डिस्कस कर लिए हैं, प्रैक्टिस कर लिए हैं। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आई है तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर से कर देना। मिलते हैं अगले वीडियो में नए क्वेश्चंस के साथ में। Till then bye bye, take care.